दोस्तों mysimpleguide में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि mysimpleguide channel पर आपको आपके PF अकाउंट से जुड़े सभी लेटेस्ट अपडेट मिलते रहते हैं। साथ में PF अकाउंट से जुड़ी समस्याओं के हल के लिए भी वीडियोस आपको mysimpleguide पर देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि uan को एक्टिवेट करना, अपने PF अकाउंट में अपने मोबाइल नंबर को बदलना, अपनी केवाईसी को अपडेट करना, डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट करना, नौकरी बदलने पर पुरानी कंपनी के PF बैलेंस को करंट कंपनी के PF अकाउंट में ट्रांसफर करना, इन सभी कामों की ऑनलाइन प्रोसेस अगर आप जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं। इनसे रिलेटेड मैंने अलग-अलग वीडियोस अपलोड की हैं और इन सभी की step by step online process को बताया है। आप इन वीडियोस को देखकर ऑनलाइन अपने PF अकाउंट की डिटेल्स को अपडेट कर सकते हैं और PF अकाउंट से PF और पेंशन का पूरा पैसा कैसे निकाले उसका प्रोसेस भी मैंने अपने चैनल पर बताया है। तो अगर आपका भी एक PF अकाउंट है तो फटाफट मेरे चैनल पर जाइए और सारी वीडियोस को एक बार जरूर देखिए, ताकि जब आप अपने PF अकाउंट से अपनी मेहनत की कमाई का यह हिस्सा निकालने जाएं तो आपको कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं और mysimpleguide को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और प्रेस कीजिएगा बेल बटन को, ताकि फ्यूचर में जब भी मैं EPF अकाउंट से जुड़ी कोई भी नई अपडेट डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। दोस्तों, इमरजेंसी में पैसों की जरूरत पड़ने पर जब आप अपने PF अकाउंट से पैसा निकालने जाते हैं और उसके लिए PF withdrawal claim online apply करते हैं और ऑनलाइन अप्लाई करते समय कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं कि आपका क्लेम उन गलतियों के कारण epfo द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है। PF का पैसा निकालने के लिए आपको उन गलतियों को सुधारने के बाद दोबारा से PF withdrawal क्लेम अप्लाई करना होता है। इस केस में आपका PF का पैसा मिलने में लंबा समय लग सकता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी गलती के बारे में जिस पर लोग ध्यान नहीं देते हैं और EPF withdrawal online क्लेम करते समय इस गलती को कर बैठते हैं। दोस्तों, जब आप अपने PF withdrawal क्लेम को ऑनलाइन अप्लाई करते हैं उसके लिए सबसे पहले आप epfo की वेबसाइट ओपन करते हैं, अपने PF अकाउंट में लॉगिन करते हैं, उसके बाद ऊपर मेन्यूज में ऑनलाइन सर्विसेज पर जाते हैं और क्लिक करते हैं क्लेम पर। उसके बाद अपने बैंक अकाउंट नंबर को वेरीफाई करने के बाद प्रोसीड टू ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक करते हैं। अगली स्क्रीन पर I want to apply form में अपने क्लेम फॉर्म को चुनते हैं। अपने कंप्लीट एड्रेस को फिलअप करने के बाद यहाँ आप देखेंगे आपको अपने कैंसिल चेक की कॉपी या फिर पासबुक की कॉपी अपलोड करनी होती है। दोस्तों, यही वो पॉइंट है जहां अक्सर लोग गलतियां कर बैठते हैं। पर आपको अपने कैंसिल चेक की कॉपी या फिर पासबुक की कॉपी अपलोड करते समय कुछ बातें ध्यान देनी होती है। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान देनी है, यहाँ पर उस बैंक की पासबुक की कॉपी या फिर कैंसिल चेक की कॉपी आपको अपलोड करनी है जो आपने केवाईसी में अपडेट कराया है। दोस्तों, कई बार लोग ये गलती करते हैं कि अपने PF अकाउंट में अलग बैंक डिटेल्स अपडेट करा देते हैं और जब वो अपना PF withdrawal claim online apply करते हैं तो किसी और बैंक की कैंसिल चेक की कॉपी या फिर पासबुक की कॉपी को अपलोड कर देते हैं। ये आपको बिल्कुल नहीं करना है, epfo द्वारा आपका क्लेम रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप अपना PF withdrawal क्लेम जल्दी से सेटल कराना चाहते हैं तो PF withdrawal claim online apply करते समय जब आप अपनी कैंसिल चेक की कॉपी या फिर पासबुक की कॉपी को अपलोड करते हैं तो आपको आज की वीडियो में बताई गई सारी बातों को ध्यान में रखना चाहिए। वीडियो अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। और ऐसी और भी वीडियोस के लिए लाइक और सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अभी के लिए धन्यवाद, अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। All the best.